असलाम अलेक्शन वीडियो आप अमारे चैनल पर स्वागत आए अगर आप देखना चाहते हैं इस तरह की अथांटिक रेक्शन वीडियो आप हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें यह अपना प्यार दिकाते रहें जो लो देखते हैं जी मेजर अर्दुकादमी के साथ करने सेशन है उसके साथ देखते हैं वीडियो उसके पास देखते हैं अपना लैक्शन लाइक करीए सब्सक्राइब करीए बेल आइकन दवाना बिल्कुन मत भूलिए लेकिन मेजर साब देखे ना एक चीज़ जो है वो तो साफ है कि जाहरे फ्लट तो खुद ही हुआ है चाहि क्लामिट चेंज कहले या कुछ भी कहले वो तो भारत नहीं किया लेकिन अगर बाकी चीज़ों में भारत पाकिस्तान को FATF में फसा के रखेगा या कोई और तरह की नुकसान पहुचाएगा तो आपका ख्याल है कि पाकिस्तान को रियाक्ट नह आपके ढाटके देखा जाएगा आर्जुής पाकिस्तान जावब नहीं देगा क्योंकि सवाल पाकिस्तान ने पूछ आ था 26 ज्यार पाकिस्तान ने करता पार्लामेंट अक्षरदा अमंदीर पैकिस्तान ने माटप डाएट कर रहा था तो जवाब का जवाब थोड़ नहीं होता है, आप लोगों ने सवाल पूछा यहां से, जवाब देखिए ना, इट इसमें देखिए हम, पाकिस्तान can throw a punch, पाकिस्तान cannot take a punch, पाकिस्तान चाहता है कि बैटिंग सिर्फ वो करें, दूसरा बंदा बैटिंग न करें, यह तो गल लेकिन यह मैच कहीं खतम भी होगा, यह ऐसे ही चलता रहेगा कि कभी हम आपका नुकसान करें और कभी आप हमारा नुकसान करें, कहीं जाके चीज़ खतम हो सकती है, पाकिस्तान हमारा नुकसान कर ही नहीं सकता, क्योंकि जितना पाकिस्तान को करना था, पाकिस्तान मैं कर अब पाकिस्तान नहीं करेगा अब पाकिस्तान जादर जादर क्या करेगा पाकिस्तान क्या बोलेगा इंडिया को डाल यह बोलेगा पाकिस्तान कि इंडिया को लोन मत दो यह बोलेगा जादर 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 बेंगे अंदर आज भी बेज रहे हैं ऐसा करेगा क्या पा पैकस्तान जो बुरा वुरा करनी फटाथो जुडिया चो बुरा करें और इडी अपना बुरा करें यह जो आपको यह सहरा है न यह रिटर्न फाइर है भारतegen भारत से इसे नहीं हमें कोई लेना देना नहीं कि बलोचों का अतियार पहुंचाने इसको कुछ नहीं होगा आपका खुदी मामला चल रहा है हमारी डिप्लोमसी तनी स्ट्रॉंग है कि हमें यह सा बलोचस्तान में कुछ करने की जुरूत नहीं है जैशंकर साब अकेले काफी है हमें कोई किसी को यह क खुद कर आप आमें से पैसा मंगेंगे ठीक है इंडिया इम्यफ से यह बोल देगा कि ठीक है एक मैने बाद ब इढ़िजे कि मना मत कर amend कर पाकिस्तान को अगर आपको दे नहीं है तीन हट दीजिए उस तीन फते मेरं पाकिस्तान का कितना डिमाज हो रहा है बस अगली बार आपने सावधी अजय बादी अंगे इंडिया वहिगा दीजिए दौह ददी प्रिफ ने करें आब हैं मैं आप năm को यहाह पर अगई आरश को पाकिस्तान होइन क्या स्कुल्ट टेक्नोलाजी के सांनल आशाचर जो सभगा निमोगे पैसा मंगए तुम अखने तो ह Evangel को आःए तो आध्षिस कुल कर और दिछ ct चीज गिरवी रखो या हमें बेचो वो खरीद रहा है आपके जो स्टेट ओंड कंपनीज है ना स्टेट ओंड एंटर्पराइज उसके वह 10 परसंट 20 परसंट खरीद रहा है तो यह जूट बोलके गोली देखे कि पाकिस्तान में इंवेस्मेंट आ रही है क्या टाइग जो हमें सिखाए जाता है बिजमस का यह पी और ट्रोंड होता है क्या है उस्कार वएक तूछ नहीं है आपकी कंपनी है पाकिस्तान इंटरनेश्ट लेंगा किस्तान इंटरनेशनल लेंश है डाइन दस परसंट परिद लेगा फिर आप बोलेंगे 55 देलो पांच सा सब्सक्राइब एक और बात में पूछना हो आपको तालिबान को ओफिस कहां पर है इंटरनाशनल ओफिस तालिबान का है इस तरीके से हैं तो जो भी यह सोच रहना है कि कतर से इंवेस्मेंट हो रहा है कोई इंवेस्मेंट वेस्मेंट नहीं और आप पूछना चाहूंगी मेजर साब के जो खर यह बात पहले भी शायद हम लोगों ने की है लेकिन फिर भी एक बार फिर मैं पूछूंगी कि आप जैसे बात कर रहे हैं कि इंडिया अभी जो है वो यहां पर कुछ करने की जरूरत नहीं है और सब कुछ जो है FATF और दूसरी चीजें पाकिस्टन में गड़बर हो ही रही है लेकिन साथ-साथ बाजबा साब ने कहा था कुछ ताइम पहले कि जी आप पिछली बाते भूल जानी चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए तो आपको नह नहीं लगता कि वो जो आप कह रहे हैं कि आप लोगों ने कड़ी बैटिंग हो हमारी बारी है तो वो जो कह रहे हैं के भूल जाओ और आगे बढ़ें तो वो कोई पॉसिबिलिटीज नहीं आपके ख्याल से कितने मासूम है बाजवा साब ना बिलकुल बच्चे जैसे बिलकुल कितने स्वीट हैं क्यूट से बूल जाओ जो हुआ बहूल जाओ तो बहुत है इनके बार डैरी आँगे इसे लिखाब कि ये कर यë कर यह कर यह कर देखे बात यह है कि शुरुआत्थ हमने नहीं कमें ठीक है शुरुआत् हमने नहीं क鐵 और हमने इतना कर दिया पाकिस्तान को कि लायन आउट कंट्रोल जो है वो एक्टिव नहीं है ठीक है क्योंकि हमें पता था अमेरिकन्स बीच में पढ़े होंगे मेरे इसाब से और बोला होगा नहीं आप थोड़ा सा यांप विकॉस यह तभी हुआ था जब एग्जेट हुआ था एग्जेट से पहले की बात है यह लान ओ कंट्रो मोदी थी इसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी के रजम अंदी थी इसका मतलब कि हमारी कुछ बाचीत हुई यह वर्ल्ड पावर से यह बोला है कि ठीक है अफ्गानिस्तान में सिच्विशन है हम पाकिस्तान को ब्रीधिंग से एक बात हुई इंडिया ने उसको ऑनर करा पाकि पाकिस्तान का दर्द बन के रहे हैं आपके साथ जो भी हो रहा है यह दर्द तब तक चलता रहेगा जब तक पाकिस्तानी यह न बोलें कि तो कश्मीर की स्पेलिंग नहीं आती यह दर्द चलता रहेगा और देखें क्योंकि हमें कुछ नहीं करना है इसमार सुझी है ट्रस्ट हम कुछ गलत थोड़ ना कर रहे हैं हम बाड़ हम तो नहीं लाए नहीं आप टीक है रहें बाड़ आप नहीं लेकिन यह के जाहिर है बी जो है वो 75 यह से जो बात करता चला आ रहा है वो उससे हटना उसके लिए भी एक मुश्किल काम है और मेरे कहले है इसके लिए बाचीत के जरीए ही किया जा सकता है और इसको कोई ना कोई हलो होना चाहिए ताकि यह सारे तमाशे जो आम पबलिक धील रही है वो खतम हो को मैं आपको बता रहूं यह सब देखिये पात यह है कि आप और हम बैठेना हम सांतुना दिप्रिए एक दूसरे को हम ऐसी करते ने कोई बात नहीं कोई बात हो बात करें अगर बात भी हो गई तो कोई फाइदा नहीं है मैं आपको बता रहा हूं इंडिया की पोजिशन ब अगर बहुत आपने इंडिया को बोलेगे नहीं बात करो बात करो बात करो सारे वर्ल्ड पार स्पीच अपड़कर ने बोले ठीक मीटिंग कर वान इपने कॉन्फेंस कर लेते हैं क्या दिकते आई यह सवागत है आपका इंडिया में आ जाएंगे लोग बातचीत हो और वो प्रेशर में बता रहा हूं दो-तीन साल मैं अनवेरेबल हो जाएगा दोझा चौविस के पहले एंडिया हो जाएगा मैं आपको आज आपकी शो में बता रहा हूं और इस चीस इस क्लिप को को आप निकाल के आप रखिये गा अपने पास और मेरी बात याद रखिये दोजार चॉबिस के पहले यह प्रेशर पाकिस्तान के लिए अन्वेरेबल हो जाएगा and now they will have to take a public decision सबको एक बार आएगा प्राइम आर्मी चीफ नेशन को एड्रेस करते हुए कि मेरे अजीज हमवत्नो कश्मीर एक बुरा सपना था इसको बूल जाएगा जब तक यह प्रॉब्लम चलती रहेगी मैं बता रहा हूं आपको यह प्रॉब्लम कभी न खादा होने वाली प्रॉब्लम है प्रॉब्लम कश्मीर को पाकिसान भूल जाए मैं बुझे नहीं लगता ऐसा क्यूंकि जो हम सुनते चले आ रहे हमेशा से उस पे एकदम से बदलने का इनका को इरादा मुझे लगता नहीं लेकिन बारहल जो भी हो अच्छे के लिए हो और स्पेशली कश्मीर के लोगों के लिए हो जो वहाँ पे रहते हैं और जो यहाँ पे कश्मीर में रहते हैं उनकी मर्जी के साफ से और अमन रहे किसी के समगी मजीद गर पढ़ना हो वह शुग्या सर्थ आज आपने जॉइन किया थैंक यू सुम् हैं जरनल फैस ने बहुत बढ़े जावे किया हैं जरनल फैस्थ ने बहुत बड़े दावे किया हैं तो लिए लोगा वज हैं मज़ तक हम हम मदद करेंगे हैं हम आर्मी बेजिएंगे हम पैसा देंगी यहां से यह कुछ होगा लेकिन ऐसा कुछ भी रही हुआ जो मेजर साब बता हुए मैं कहता हूँ मेजर फैंट अफगानिसान में लेने क्या गया थे क्या करने कहते हैं मुझे एक सवाल कर दो पाकिसान के सके नहीं है दुश्मन है मैं कहता हूँ अब हम पहले भी पता है वो सब यह वो तो आरदू साब ने बात की है कि जो अदाद किश्मीर है या जम्हो किश्मीर की आम अवाम है उसको वो क्या चाहती है उसको खुछ वाली चाहिए जो यह जिए टैरिस्त या हमबर साड़ी उबर हमले ही होते रहें कोई हमला नहीं हो र अब हमारे अदाद किश्मीर में कुछ हुआ है उदर हर वकत फौजे तैनाद है नहीं हुआ भाई है तो कहता हूं सारे जो जम्हो कश्मीर है जो अदाद किश्मीर है वो दोनों ही ना अवाम उसकी फंसी होई है जब तक उसकी जान पतन जान चुटेगी इस हालाद से पहल हैं जो जम्हो कश्मीर इंडिया के अंदर ही हर तरह की अजाती मिली हुई है हर तरह की अ दो और ऑश थैपर बार दोब ने यह और बोलना नियंज आउ हूरा हूं जम्हो कश्मीर जो इंडिया के अंदर रही है वो बिल्कुल अजाद है उनको दुनिआ की हरता की साउयलत मील रही है Alle होधार दुनिया कि कॉमपडे पड़ी कॉपड़ी इन्वस्ट्ट करने आ धी है । दुमए जैसे हा रही हैं। कतर जैसी सौदिय अर्व जैसे आ रही है। आजान कशमीर हमारा अजाद है उसे दुनिया के आर्फवार्ट मेंजर साथ 124 तक जिया क्या बात कर चुके हैं? जम्मु कहीं कोई कशमीर की बात जो है ना वह इस तरह की जो कहते है रहे वह पाकिस्टान जो करना तो वह कर लिया पाकिस्तान छो दैश्यत फेलाने थे इंडिया प। फेला चुकी नियुख वक्त गुजर हैं अब जो हो रहा है। हर मसले का जो रहगा आब आप नहीं, जो बात्चीत होती है भी नियुख पाकिसे तो नहीं है, नहीं करने लेटे चाहिए। किशिद्गी पैदा हुए कोई कशिद्गी है ही नहीं है यार जो इंडिया करता है आई एम एफ या ग्रेय लिस्ट में पाकिस्तान के लिए ग्रेय लिस्ट में तो वो अर्दु कादमी यह बात कर रही थी के इंडिया को यह कदम नहीं उठाना चाहिए जो पाकिस्तान मुख और नगे करनर है इतनी असान है। दुनों को वार को नों फूछाल होने चाहिए। भाई क्यों कि दुनार था बेनिया भी और ने जो पाकिस्टान और इंडिया के जरा वह सियासत्तानाइन थी और इस इल प्रफल्च जो दूसरी बात रहना की चाइन होते दूसरी बात रहागी I A M F चाहर जो है उसके अंदर जब तरब आपके जाफ पाकिस्तान के साथ रहे गा पाकिस्टान générय ग्रैलर ऑनका के नहीं जाएगा बलक्रीस्ट पाकिस्ट विए तुछ रखना रूगा है यापने बर्भूते पर होना किसी से अथा नहीं होना चाहिए पाकिसान को तो यार नहीं हो सकते नहीं हो सकते नहीं हो सकते नहीं हो सकते जब तक स्यासरदाने चाहेंगे ऌकित Bee from faugie जब तक स्यासरदाने चाहेंगे तो अच्यासर पोट टूलेगा हो सब्सक्राइदाने और सुप्णय परया चाहनों थे ज़्धाने चाल पुछा नहीं हो He лож he नुकर कि ख़ूँ के खतम हो जायगा ये फंदों मुऑलाơi को में दर्म आमना ओगी मेरा भाई, अबाई, अबाई न कभी भी रीचाइजें ? अबाई अबाई